खलो स्टुवेंट्स, आजी आमें इलेक्ट्रिकल एस्टिमेशन कॉस्टिंग रो कीछी इंपोर्टेंट क्वोषिन डिस्कस करमा, जेंट अकी एक्जाम लगी बहुती इंपोर्टेंट आहे, जें एक्जाम टा आमर 27 रो अचें। ठीव जे तो स्टार्ट करमा है आमार फास्ट कोश्चिन रू एच पर इंडियन इलेक्रिसिटी रूल नमबर 35 स्टेट्स एबाउट पचरो जे कि रूल नमबर 35 इंडियन इलेक्रिसिटी रूल नमबर 35 कहार उपरे कोही चे तो तमार एंसर आवा कॉसर नोटिस उपरे जे ड पोच earns धो होगे उन्बुख मोंको पोच्रेजे की केडिवल्स प्रोटेक्टेड वाई बित्ूमिनलस मैटेरियाल डा केते नमबर इलेक्रिसिटी रूल है तो रूलनमबर 79 र dereक्लिक करुवो जदी पचरीजे एक्सेसिबिलीटी ओब बेर कंड़क्टर सेटा तमोर इंडियन इलेक्टिसिटी रूल नमबर 34 थिला आओ जदी पचरीजे की हेंडलिंग ओब इलेक्ट्रिक सप्लाई लाइन्स और अपारेटरस तहले सोर पकावो 36 के तो ज़स्ट सोर रखवा तरीका देखो फास्ट लखाई चे केबल्स प्रोटेक्टेड बाई बिटू मिनस मेटेरियाल बिटू मिनस इज़े 9 लेटर वाड तो हत्ति लेगी तमों 39 रे तमोर याद रोखी पारवो कॉसन नोटिस्टा इजी होचे 35 याद रोखी वा नेस्ट होचे तमोर एक्सेसिबिलिटी ओ बेर कंड़क्टर देखा बेर फोर लेटर वाड तो सेनों तमों 34 के मनों रोखी पारवो नच्टो डी ओप्सट आहला चें हैंदलिंग ऑफ इलेक्ट्रिक सपलय लाइन यह तमको पह्च रहेज ज्यकिंग आई क्यप्चिन नमबर इलेक्ट्रिसीटी रूल आ है तो तमको 100 रुखवार लेटवार पड़़ा से रूर्वार थाल थाटि सिक है सो रखवार तरीका जोदिक उटे तमको में कहमी ट्रीक्ट देमी जनता है कि तम्में सो रखवाले तमको इजी हवा तो सब बेश्ट तरीका इटा हवा कि सो रखवा कि हैंडलिंग कर वाला ही तुम्हें दिया जिवा उटे छो क्लास रो छुआ के इलेक्ट्रिकल एपारेटर तो थिक से हैंडल करी नाए पारे नहीं फीट उटे तमको छुआ के मनल वही जीवा तो हैंड़ेल आओ छो के लिंग कर देला है वा हैंडलिंग अप इलेक्ट्रिक सप्ले लाइन डा केते नमबर इलेक्ट्रिसिटी रूल जोस तम्हों मैंड चोड अथिवार कथा तो 36 रे तम्हें इजिली क्लिक कर दो नेष्ट ई गुट्रे कोशिन आमें चाट्टा कोशिन कवर कोल लू फास्ट कोशिन रे नेष्ट जिमा में सेकनड Second कोशिन रे भी आई-ाई-ार इंसूलेशन बिया यार स्टांड फ़र वोलकानाइज्ट इंडियन रवर नेस्ट कोशिन वाट सुड़ बी दो क्लियरेंस एबब दो ग्राउंड फर ओभरड लाइन इन्क्लूडिंग सॉर्विस लाइन इरेक्टेड अक्रोस स्ट्रीट सेल बी एट एनी पार्ट देयर ओब बी एटे हाइट लेस देन डैस फर एच भी लाइन तमकु इन्हें गुटेजनेस दखवार होचे इन्हें कोशिन पचरीजे कि ग्राउंड रू केतेरो क्लियरेंस रखवार होचे ओभरड लाइन उपरे पचरीजे सर्विस लाइन हो कि ओभरड लाइन हो केंसी भी लाइन हो जोश ग्राउंड रू तके केतेरो क्लियरेंस तमकु रखवार होचे जोड़ी से टाइए इरेक्टेड कर रहा ही चे एक्रोस स्ट्रीट लाइन ओके तो इवाड टेके भोल ससुनो एक्रोस स्ट्रीट लाइन लेखा दिवा कोश्चिन रे आओ हाई वोल्टेज लाइन लेखाई चे एच भी लाइन लेखाई जे तो से केस रही तम्हें 20 फीट रे क्लिक कर वो तर मानने गुटे ओभरड लाइन टे एक्रोस स्ट्रीट पास करूँ चे एक्रोस आव एलांग भीतरे डिफ्रेंस तमको मीं बतई ही जे तो जटवले एक्रोस स्ट्रीट पास करूँ थो भाग उट्टे लाइन टे अव सेटा आपूट आगोटे हाई वोल्टेज लाइन थेई थिवा तो सित्ते विले तार Ground Clearance तमको केते रखवाल लाई पड़वा 20 feet रखवाल लाई पड़वा ओके जदी सिता गुटे लो बोल्टेज या तो मीडियम बोल्टेज लाईन होचे ताले सितार लागी तमको 19 feet क्लिक करवाल लाई पड़वा सेम कोश्चिन जोस्ट तमको पचले थीवा लो बोल्टेज या तो मीडियम बोल्टेज लाईन लागी तो सित्ति क्लिक करवा 19 feet सही समान कोश्चिन थीवा एक्क्रोस स्ट्रीट लाईन लेखा थीवा बड़ तमको लाश्ट एच भी लाईन नहीं लेखाई गरी तमको लखा थीवा लो बोल्टेज और मीडियम बोल्टेज लाईन तो से केसरे तममें राइट एंसर आवा तमवर 19 feet तो कोशिन के भूल से पढ़िवा जद्धी कोशिन लेखाया चे एक्क्रोस स्ट्रीत लाईन और provalco Uhr हायज्ड लाईन दीटो से स्ट्रीट लाईन हाई जिन पढ़िवा तेवेज्टि क्लिक करवा तो Wi Rights लेवेल जिदी कॉम होचे तो आमें वान फीट कॉम करतेले भी 12 खुड़े फीट नहीं को रिगरी उनेस फीट को लेवी 12 नेस्ट कोस्चिन आमें जिमाएवे कोस्चिन नमबर 4 के जेने कोस्चिन ने पचरा हीचे सेम कोस्चिन लो आउ मिडियों वोल्टेज लाइन लेगी जेदी पचरा हीथेवा तमको एक्रोस ए स्ट्विट लाइन तो तमो राइट एंसर केंटावा 19 फीट ओके तो नेस्ट आमें 5 नमबर कोस्चिन के जेमाँ 5 नमबर कोस्चिन ने तमको काणा पचरा हीचे वाना की से पचरा ही तेवा लेकिन समको लेखा ही तेवा एल लांगे स्ट्रीट लाइन इल्ओंगे स्ट्रीट लाइन लाइन ऄ हइं ज्योड़् नमाच नमबर कोश्चिने पचरा चला हीचै 1 वोल्च्रा भेस्मी दıलाइन तो समानेन के तो १। स्ट्रीट लाइन रो सांगे सांगे ही मूब करुछे तो से केस रे तमको ग्राउंड रो तार केते रों डिरेंस रहेल लेगी पढ़वा ज़दी सेटाग ऊणिटे हाई लाईन है तार लें 19 फिटलों क्लिरेंस रहेल लेआई पढ़वा और ज़दी सेटाग ऊटे लोग वल low voltage आवं medium voltage line लगी पोछ रही से केसरी तम्हें eo option c के मारवा जिंडगे र फीट है वाके अमरक्च five नबर कोस्टिण है Ray पर HV line लगी पुच्छ रही चे, option B के क्लिक करगो, जदी question रे last रे HV line नाई लखी करी, low and medium voltage line लखी चेता, ताले से केसर तमें option C के क्लिक करी चेता, ओके, then moving to the next question, RCC pole stands for, देखो RCC रो full form है सी, reinforced cement concrete, यादर हो ही जवा, किची difficult में सी, next question, question number 7 हुचे, the height level of switchboard from the floor must be, तुमार जैन switchboard माने थिसी, शेटा floor level रू या तो ground level लू केत्ते उपरे थिसी, ना 1.5 meter उपरे थिसी, तो जैन चाट्टा option दीचे सेवितरू, option B, the right answer है, 1.5 meter height रहे, तुमार थिसी switchboard, next question के जिमार आमे, 8 number question के, as for the rule number 65, the voltage test, if the normal working voltage exceeds 1000 volts, but does not exceed 11 kV, then which of the following option is true? ज़ जदी तुमार normal working voltage हा, गुट्टे transmission line रह, normal working voltage हा, जदी 1000 volt रू बेसी है, but 11 kV कम हाई, तो से case रहे, से जन transmission line रहे, आमोर टेस्टिंग भोल्टेश्टा हा, जदी तार normal working voltage भाविद्यो 5000 volt है, तो obviously 5000 तो 1000 नू बेसी है, अब 11 kV नू कम है, होगी ने, बने 1 kV, 11 kV भी भीत्रे जदी तमोर operating normal voltage हा, होचे, से case रहे, तमोर testing voltage हा, सिंप्ली double हावा, सपच 5, 5 kV भीत्रे लाइन है, तो let 5 kV होचे, तमोर line रह, normal working voltage, तो तार double टा केते हावा, 10 हावा, तो 10 तो हावा तमोर testing voltage, ओके, तो इन्हों काणा में बुझवाल लाइ पैलू कि, जदी 1 kV, 11 kV भीत्रे तमोर line रह, working voltage हा अचे, ताले तार testing voltage रह, double हावा, the testing voltage, तमोर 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 टेस्ट करवा, से line के, double the normal voltage रह, टेस्ट करवा, जदी सेड़ा double the normal voltage रह, ठीक से work कोरूँ छे, तेवे ही ताके normal working voltage रह, work करवा लगी, allow करा जिवा, ओके, तो इड़ा थिला तमोर rule number 65, जदी तमोर normal working voltage रह, 1 kV, 11 kV भीत्रे ही हो छे, से case रह, तमोर के तेस्ट करवा, तो तार testing voltage रह, जदी भी तार normal working voltage रह, तार double हावा, ओके, ज़ेते भी तार normal working voltage रह, तार double हावा, तमोर testing voltage रह, question number 9, light fan and 5 ampere socket outlet sub-circuits with a number of points not exceeding 10 or 800 watts in each sub-circuit, तो इने question रह, तमको मन रखवा ले पड़वा, कि जदी गुटे sub-circuits टे हो छे, ज़ेन sub-circuits रह, खले line, fan या तो 5 ampere socket outlet माने ही connect करा जाओ जाओ जे, तो सेने तमोर maximum कितेटा point एलाओ करा जाएसी, दोस्टा point ही गुटे गुटे sub-circuits रह, एलाओ करा जाएसी, और से दोस्टा point जेन एलाओ करा जाओ जे, से माने किते power consume करी पारवे, maximum 800 watt रह पावर consume करी पारवे, गुटे गुटे sub-circuits रह, बुझी हुझे, तर मने गुटे sub-circuits रह, ज़ेन sub-circuits के तम्हें डिजाइन करी जो light fan आओ 5 ampere socket point नहीं गरी, से ने तम्हें टोटाल 800 watt रूँ बेसी पावर नाई consume करवार को था, ओके, तो हैति लागी इने जेन option ने तम्हें क्लिक करवा 800 watt, तो ज़े गुटे sub-circuits तम्हें डिजाइन कुरुजो, और question रह, पच्रे जेकी, गुटे light fan sub-circuits होचे, तो से sub-circuits मेक्सिमम केते टा point allowed होचे, तो तम्हें कोहबो, दोश्टा point रूँ बेसी point allowed ही नाई पारे, गुटे sub-circuits रह, अब इज़े इटा पच्रे जेकी, केते water power सेटा consume करी पारवा गुटे sub-circuits, तालो तम्हें तम्हें रह एंसर होबा, 800 water power consume करी पारवा, तान्नों बेसी हामें allow नाई कोरू, next आमें जेमा question number 10K, as for the rule number 67, तो neutral point in star connected system, shall be earth by not less than 2 points, दखा, rule number 67 कहुँजे, कि जे neutral point तम्हें थिसी, star connected system रे, शेटा के तमको दूइटा distinct जागारे, आर्थिं करवा लागी पड़वा, गुटे point ही पारे तम्हें जेनरेटिंग स्टेशन ता इटसेल, आग गुटे point तम्हें तम्हें सॉब स्टेशन ही पारे, तम्हें तम्हें जेन neutral point तम्हें जेनरेटिंग स्टेशन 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 तम्हें जेनर तुमोर नियूट्रल पॉइंट के नेस्ट कोशिन के जिमा 11 नंबर कोशिन दाख जोदे तमको पोचराईजे की What is the unit of luminous intensity of light Your answer should be Candela Because Candela is the unit of luminous intensity Next कोशिन What is the SI unit of luminous flux यह भी तमको इने luminous intensity नाई पोचरे इने तमको पोचरे चे luminous flux जेने तमको लुमिनस flux उपरे पोचरे थीवा तुमोर एन्सर हावा Lumen Insert L M तो लुमेन हावा तुमोर एन्सर जेने तमको कोशिन नाई पोचराईजे What is the SI unit of luminous flux Option रहे किछी भी लेखा थीवा चाट्टा ओप्शन दीथीवा लेकिन तमपोर मोनेटार हावार कोथा कि जेते बल्ली भी कोशिन नाई पोचराईजे भा कि What is the unit of luminous flux Your answer should be lumen आउटा कोशिन के पोचराईजे एक्जाम रे जेनटा की होजी तमपोर SI unit of illumination जोदी कोशिन नाई तमको illumination रो unit पोचरी चे SI unit तो तमपोर एन्सर हावा lumen per square meter ओके आउ lumen per square meter भी ही पारे याता locks भी ही पारे तो तमको अप्शन दाखवा lumen per square meter option ने पोचरी चे की तमको locks देएचे option रे तो जोदी locks देएचे ता सेटाब ही तमें क्लिक कोरी पारो और जोदी locks नाई देगरी lumen per square meter देएचे then click that option SI unit of illumination is lumen per square meter ओके नदा next unit next question is SI unit of luminance question ने पोचरी चे what is the SI unit of luminance question number 14 तो तम्हार answer हवा candela per square meter candela per square meter candela के insert रे CD लखा जैसी square meter के तो जानी चे meter square लखा जैसी तो जदी तमको luminance रे unit पोचरा जाऊँचे भौल से सुनो काना कुँचे luminance ते जदी तमको question रे luminance रे unit पोचरी जै तो तम्हार राइट answer हवा candela per square meter जोदि तमको question रे illumination रो unit पोचरा जाएचे तो तमार एंसार रभा Lumen per square meter जोदि luminous flux पोचरा हैचे तो simply Lumen जोदि luminous intensity पोचरा जाएचे तो candela ओके तो starting रो आउथ तरे 11 नमबर question रे काना पोचरा हैचे SI unit of luminous intensity of light जोदि luminous intensity इवाट तमको mind का सी जाओजे तो मने रखवार ओछे की तार unit हुचे candela जो शूट है candle के मने पोको तो candle रो जेन light वार सी highly intensity light intensity रे light वार सी तो सेटा के हेंता इसार लिंक कोरीगे सो रोखी दियो जोदि intensity related तमको पोचरा जाओजे ताहले तमको unit हबा लूमेन और जोदि illumination पोचरा जाईचे ताहले 37 unit हबा lumen पर स्क्वेर मेटर आओ तके locks भी कोहा जिवा ओके तो lumen पर स्क्वेर मेटर या तो locks इसारे मने रखव illumination के तो locks रो साबून आएसी तो से इसारे मने रखवी दियो locks रो साबून जे लगासी से illuminate करसी ग्लो करसी या तो illuminate करसी इसारे मने रखव तो illumination रो unit तमवर मैंड जेते लो की पोचराला की what is the unit of illumination तो तम्हें भाविदवग की illuminate करवाटा मने ग्लो करवाटा तो मने पुक्का बोकी locks साबून कथा तो सेनों तमवर मैंड स्ट्राइक करवा locks is the unit of illumination locks र आउट अधर फर्म काना ही परे lumen पर स्क्वेर मिटर नेस्ट कोशिन होचे what is the SI unit of luminance जोदी तमको कोशिन पोचराइचे unit of luminance then your answer should be candela per स्क्वेर मिटर ओके अबर नेस्ट कोशिन के जिमा तो टर्म सिमिलर टु ब्राइटनेस दखा ब्राइटनेस हांगे गुटे सिमिलर टर्म होचे luminosity तो जोदी तमको पोचराइचे एक्जाम रे कि ब्राइटनेस रग गुटे सिमिलर टर्म टेक होग तो तो तम्में और लिहले मिटर ब्राइटनेस समय ब्राइटनेस लुडग गंव ब्राइटनेस नस्षेल कौईचम फ्रार्टर के थे केस जगार तोमआ वर मनें बिल्डिंग मनें लोहःप्रों थिसे ओं तो स्रेज अगर तोमें डाइरेक्लि दखो हाइ डाइर्ट dough नमान कोर केस डिंग्र खारो धकीन वाम हुप्रा शूर्पी साज। zodamoच द्यक्र दानाएट या तो क्लियरेंस तमको रखवार थीवा फ्रम ग्राउंड लेवेल टु दो सर्विस लाइन तो मैं शाटा रखी नहीं पारो तो से जे तुसे इलेक्ट्रिसिटी रूल टाके भायुलेट कोरू चो से ती लागे आमें केवे भी डारेक्ली केवे भी गुटे सर्विस लाइन करूं ब्रैकेट रो थूरे तो है जिनिस्त तमको पुच्राइए चे कि जोधि तमको केवे गुटे लो राइस रो बिल्डिंग टे या तो लो रूफ बिल्डिंग टे मिलू चे आवसे पुच्राइए चे कि इने अमें डारेक्ट्ली सर्विस लाइन के काना कॉनेट कर दे रूफ रेगुटे पूल टे कनेट कर देशु और से पूल थूरे आमें सर्विस कनेक्शन डाके घर के आनिगरे आयसु तो इने तमको अप्सों डावा ऑप्सों बी राइट अंसर दो आर्थिंग एप्लाइड प्लेसे स्वेर इट इस डिफिकॉल्ट टू डिक पीट अप स्ट्रीप आर्थिंगडा करा जाएती है तो सिदु ळू ऑ और स्ट्रीप आर्थिंग कर वovyले तमको ट्रेंज खोडवार लागी नाई पॉड़े या तो गार्थ खोडवार लागी बेसी नाई पॉड़े ओकै तो जेन जागार है रोकी सोयल थिस वासे जागार एमें बैस स्ट्रीप या तो वायर आर्थिंगे कोरी थी सु जो तम आनों रोड आर्थिंग कोरी जीवा तो तमको बहुत गड़ा खुलवाल ले पड़वा अजोटा कि बहुत ही डिफिकल्ट हावा विकोस एड़ाउट रोकी एरिया है वे कोशिन नॉम्बर नाइंटीन ECC स्टांड्स वर आर्थ कोंटिनुटी कोंडॉक्टर नेस्ट कोशिन दो इन्सुलेटर यूजट वेर देर इस डेड़ एंड और कॉर्नर और सार्प कॉर्प इन एस्टी ट्रांस्मीशन लाइन आर स्ट्रेन इन्सुलेटर तो तो तुमको इस तो कोशिन ने पुछ रहाए की गोता क्च और पॉइंट हो ला कि पॉइंड पॉइंट हे विखाला दैर यूज़ ही जागारे सबेकाँ अरेस्ते एन्सुलेटर यूज़ का हैसी स्ट्रें इन्सुलेटर यूज़ का है Thank you